Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन डिस्कस करने वाला हूं एंड ये जो इन्फॉर्मेशन है AIIMS BSc Nursing के फर्दर प्रोसेस से रिलेटेड है। तो जैसे कि आप सभी कैंडिडेट्स को अपना रिजल्ट पता चल गया होगा, कल रात के टाइम पे लगभग आठ बजे रिजल्ट डिक्लेयर हो गया था एम्स की तरफ से ऑफिशियली। तो अब इस रिजल्ट को आपने चेक कर लिया है, आपका रोल नंबर अगर इस पीडीएफ के अंदर है तभी आप जो है काउंसलिंग के लिए एलिजिबल हो पाओगे, ठीक है। तो अब आगे का क्या प्रोसेस रहने वाला है, काउंसलिंग के लिए क्या क्या चीजें आगे होने वाली है, तो उसके बारे में एक जो है प्रीव्यू ले लेते हैं सो that कि आपको आगे का प्रोसेस धीरे धीरे समझ में आने लग जाए, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ स्टेजेस हैं काउंसलिंग से पहले जो हमें फुलफिल करनी होंगे एंड उसके बाद हम लोग अपना काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जिन भी कैंडिडेट्स का रोल नंबर है तो वो आगे जो है फर्दर प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पर ये लिखा है जो ये रिजल्ट की पीडीएफ थी, ठीक है। तो रिजल्ट अगर किसी को चेक करना अभी तक नहीं आया तो वीडियो सेक्शन में जाकर देख लेना, मैंने वहां पर बताया हुआ है रिजल्ट कैसे आपको चेक करना है, अपना रोल नंबर किस तरीके से चेक करना है। एंड मैं ऑलरेडी ये बता चुका हूँ, सेकंड लिस्ट वगैरह कुछ भी नहीं आएगा, फिर भी बार बार कुछ कैंडिडेट्स वही सेम चीज पूछ रहे हैं, ठीक है। और जिसने PGI Chandigarh BSc nursing BSc paramedical का फॉर्म नहीं फिल करा, कर सकता है, कल लास्ट डेट है। अगर आपका इसमें नहीं हुआ तो उसमें मेहनत कर लो, एक महीना है प्रिपरेशन के लिए और फोर्थ ऑफ अगस्त को इसका एग्जाम है और सभी इंडिया के कैंडिडेट्स एलिजिबल है। इतना सब कुछ बताने के बाद भी वही सेम क्वेश्चंस आप लोग पता नहीं क्यों पूछते रहते हो, ठीक है। तो कोई भी अप्लाई कर सकता है, तो ऐसा नहीं है किसी पर्टिकुलर स्टेट के लिए, all India candidates are eligible for PGI Chandigarh BSc nursing and BSc paramedical admission. तो उसको एक लास्ट अपॉर्चुनिटी मान के रजिस्ट्रेशन करना चाहो तो कर लो, कल लास्ट डेट है। तो यहां पर देखो इसमें जो सेकंड पैराग्राफ लिखा है कि all provisionally qualified candidates as per list below are subject to outcome of preliminary scrutiny of uploaded OBC NCL और EW certificate will exercise their choices of the institute through seat allocation process, ठीक है। तो अभी देखो क्या है, रिजल्ट आ गया कल, ठीक है। और अब क्या होगा, जैसे मान लो आज 29 हो चुकी है, ठीक है। तो यहां पर अभी हम नीचे चलते हैं जहां पे इसके बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है। तो यहां पर आप देख सकते हो ये जो थर्ड वाला पॉइंट लिखा है, the preliminary scrutiny of OBC NCL और EWS certificate shall be done prior to the allotment of subjects in the first round of seat allocation on the basis of certificate to be uploaded from 29 June 2023 to 2 July 2023 up to 5 PM in AIIMS website, जो ये वेबसाइट दी है, बाय लॉग इन their credentials, ठीक है। No correspondence will be entertained in any mode after closing date. OBC NCL EW certificate should be valid for central government jobs और central government institutions only, otherwise claim for OBC NCL और EWS reservation will not be considered, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, अभी जैसे कल आपका रिजल्ट आ गया एंड बहुत सारे लोगों के मन में ये भी डाउट है कि Individual Score कैसे चेक करेंगे, जिनका पीडीएफ में रोल नंबर मेंशन नहीं है, क्योंकि पीडीएफ में जिसका रोल नंबर है उसका तो जो परसेंटेज स्कोर लिखा है वही आपका एक्चुअल स्कोर है, ठीक है। लेकिन उन कैंडिडेट्स का क्या जो अपना रिजल्ट नहीं चेक कर पाए पीडीएफ के अंदर। तो देखो इंडिविजुअल स्कोर का भी जो लिंक है वो आज दोपहर या फिर शाम तक एक्टिव हो जाएगा, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जैसे ही लिंक अपडेट होगा मैं इन्फॉर्म कर दूंगा। तो चैनल पर अगर अभी कोई नया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लो, ठीक है। तो अब आपको करना है क्या है, पहली चीज तो ये हो गई कि इंडिविजुअल स्कोर आप अपना चेक कर पाओगे सभी कैंडिडेट्स, ठीक है, जिसने जिसने एग्जाम दिए और जिसने एग्जाम मतलब जो एग्जाम में अपेयर हो गया है उसका इंडिविजुअल स्कोर आ जाएगा। भले ही आपके नेगेटिव में मार्क्स हो, जीरो हो, टेन मार्क्स हो, फाइव मार्क्स हो, सबका स्कोर आ जाएगा अपना इंडिविजुअल लॉग इन करके, डैशबोर्ड पे लिंक आएगा, ठीक है। दूसरी चीज उन कैंडिडेट्स के लिए है जो ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो अभी सिर्फ मैं इन्हीं दो कैंडिडेट्स की बात कर रहा हूं जिनको ये काम करना है। बाकी अगर आपकी अदर कोई कैटेगरी है like E like S C S T या पीडब्ल्यूडी, तो उनको अभी कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। तो अभी इन्होंने एक डेट दी है 29 जून 2023, यानी कि आज से लेकर 2 जुलाई 2023 शाम को 5 बजे तक, इतना तीन दिन का लगभग जो है आपको टाइम दिया जाएगा। किस चीज के लिए? आपका जो Category Certificate है वो अपलोड करने के लिए। कौन से कैटेगरी के स्टूडेंट्स को? ओबीसी और ईडब्ल्यूएस, बाकी किसी और को नहीं करना होता है, ठीक है। सिर्फ ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के जो कैंडिडेट्स हैं उन्हीं के पास वो लिंक आएगा और उस लिंक पर क्लिक करके उसमें इंस्ट्रक्शंस लिखे होंगे कि पीडीएफ फॉर्म में करना है, जेपीजी में करना है, कितना उसका साइज होना चाहिए, कितने केबी का होना चाहिए, वो सब लिखा होगा, मैं बता दूंगा, तभी करना, जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आपका जो भी Category Certificate है वो आपको अपलोड करना होगा। एससी एसटी पीडब्ल्यूडी को नहीं करना होगा और जनरल कैटेगरी का कोई भी सर्टिफिकेट नहीं होता तो उन्हें तो वैसे भी नहीं करना है, ठीक है। तो सिर्फ ओबीसी, एनसीएल और जो ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हैं उन्हें ही अपना Category Certificate अपलोड करना होगा, ठीक है। दूसरी चीज ये लिखी है कि वो सर्टिफिकेट ऐसा होना चाहिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब्स या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस के लिए वैलिड हो, ठीक है। अगर आपका सर्टिफिकेट सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट पे बना है या फिर आप जब अपना सर्टिफिकेट चेक करोगे उसके ऊपर लिखा होगा कि this certificate is valid for admission to central government institutions या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब्स, अगर इस तरीके का कुछ ऊपर लिखा होगा तो इसका मतलब है कि वो सेंट्रल में चल सकता है, ठीक है। तो वो सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। साथ ही यहां पर ये डेट दी गई है एंड ये डेट के बारे में मैंने ऑलरेडी बहुत पहले से बताया हुआ था, तो जिसने मुझे फॉलो करा था पहले से उनको सब ये इंफॉर्मेशन पता है कि सर्टिफिकेट उनका कौन सी डेट से लेकर कौन सी डेट का होना चाहिए। तो ओबीसी के केस में ये लिखा है कि ओबीसी का जो सर्टिफिकेट है वो 19 जून 2022 से लेकर 12 जून 2023 तक का होना चाहिए। तो अगर इस बीच के डेट का होगा तो वो आपका वैलिड माना जाएगा, अदरवाइज वो इनवैलिड हो जाएगा। अब बात करेंगे अभी आगे कि इनवैलिड होगा तो क्या होगा, ठीक है।
और उसके बाद लिखा है ईडब्ल्यूएस को जो कैंडिडेट है उनका जो सर्टिफिकेट है, Category Certificate, वो 1 अप्रैल 2023 से लेके 12 जून 2023 के बीच का होना चाहिए, ठीक है। अगर इससे ऊपर या नीचे कुछ भी होता है तो वो वैलिड नहीं माना जाएगा। अपलोड आप कर सकते हो, वो ऑटोमेटिकली रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब फोर्थ पॉइंट यहां पर देखो क्या लिखा है कि those candidates who are found not eligible for OBC, NCL और EWS seat on the basis of preliminary scrutiny of respective certificate shall be treated as UR if their rank is within the cutoff rank for UR merit list or will not be considered be, to be eligible in this list for seat allocation if the rank is beyond the cutoff rank for UR merit list, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि मान लो आपने ओबीसी का सर्टिफिकेट अपलोड करा या ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट अपलोड करा और वो इनके नॉर्म्स के अकॉर्डिंग नहीं है, यानी कि जो इशू डेट का क्राइटेरिया इन्होंने दिया है उससे मैच नहीं होता, या फिर वो सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट पे सर्टिफिकेट नहीं बना हुआ, आपका स्टेट वाला बना है, तो अगर वो रिजेक्ट होता है तो रिजेक्ट होने के बाद आपको यूआर यानी कि अनरिजर्व्ड यानी कि जनरल कैटेगरी में शिफ्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन वो जनरल कैटेगरी में आपको तभी शिफ्ट किया जाएगा जब जनरल कैटेगरी तक, जन, जनरल कैटेगरी लायक आपके मार्क्स होंगे, ठीक है। जैसे कि आपको पता है यूआर कैटेगरी के लिए जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं वो 45 आउट ऑफ 100 है। तो अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हो तो आपके ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के दोनों के लिए क्राइटेरिया जो है वो है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स 40 मार्क्स, ठीक है। तो 40 से अबव या 40 जिसके हैं वो सब यहां पर अभी एलिजिबल होंगे, मतलब जो पीडीएफ में उसके अकॉर्डिंग अभी काउंसलिंग में आप एलिजिबल हो। लेकिन गलती से आपका अगर सर्टिफिकेट रिजेक्ट होता है किसी भी वजह से, जो भी इनके नॉर्म्स लिखे हैं उसके अकॉर्डिंग अगर वो फॉलो नहीं होते हैं, तो उस केस में क्या होगा, आपको जनरल कैटेगरी में शिफ्ट किया जाएगा। लेकिन उसी केस में अगर जनरल कैटेगरी के मिनिमम जो क्वालिफाइंग मार्क्स है वो कट ऑफ आप क्लियर कर रहे होगे, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि अगर कोई ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का कैंडिडेट है, अभी मान लो अगर उसके 42 मार्क्स हैं तो पीडीएफ में उसका नाम है, अभी के अकॉर्डिंग वो काउंसलिंग के लिए एलिजिबल है फर्स्ट राउंड के लिए। लेकिन क्या है कि अगर उसका ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट एम्स की तरफ से वेरिफिकेशन पर रिजेक्ट हो जाता है तो उस केस में वो जनरल कैटेगरी में नहीं आ पाएगा, जनरल कैटेगरी से काउंसलिंग नहीं करवा पाएगा। क्यों? क्योंकि 45 मिनिमम मार्क्स जनरल कैटेगरी के अकॉर्डिंग होने चाहिए क्वालिफाई करने के लिए, ठीक है। तो ये चीज I hope clear हो गई होगी। तो अभी जो कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनके बिलो 45 मार्क्स हैं और जिनका Category Certificate जब अपलोड होगा अगर वो रिजेक्ट होता है तो आप फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग से बाहर हो जाओगे कंप्लीटली, आपको जनरल में शिफ्ट नहीं कर सकते हो। जनरल में सिर्फ वही कैंडिडेट शिफ्ट होंगे जो ओबीसी ईडब्ल्यू से अगर बिलोंग करते हैं, तो अगर उनके 45 अबव मार्क्स होंगे और अगर रिजेक्ट हो भी जाता है सर्टिफिकेट तभी वो उस केस में काउंसलिंग के लिए एलिजिबल हो पाएंगे। मान लो किसी के एग्जैक्टली 45 मार्क्स हैं या 45.33 हैं, 45.66 हैं या 49 हैं, तो अगर उसका ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट जो है वो रिजेक्ट हो भी जाता है तो भी वो जनरल कैटेगरी से काउंसलिंग करवा सकता है। ठीक है, I hope this doubt is clear now. अच्छे से मैंने क्लियर कर दिया कि क्या आगे सिनेरियो रहने वाला है एंड क्या क्या चीजें होने वाली हैं। ठीक है, तो सेकेंड जुलाई तक आपको टाइम दिया जाएगा, लेकिन कोशिश करना कि जल्दी से जल्दी सर्टिफिकेट अपलोड कर दो। कुछ ज्यादा करना नहीं है, फोटो क्लिक करना है, उसको क्रॉप करना है और जो भी उसमें साइज बताया होगा उसमें एडजस्ट करके बस अपलोड कर देना है। ठीक है, छोटा सा काम है, मैं बता दूंगा कैसे करना है। ठीक है, अब इतना अपलोड होने के बाद तो सेकेंड जुलाई तक का तो अभी ये काम हो गया। तो अभी ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को बस इतना ही काम करना है, बाकी जो अदर कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं, जनरल, एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी, जो भी अदर कैटेगरीज हैं उनको अभी कुछ काम नहीं करना। ठीक है, जस्ट रिलैक्स और वेट करना है। तो अब क्या है, सेकेंड जुलाई तक जब आप इसको अपलोड कर दोगे उसके बाद तीन से चार दिन कम से कम लग जाएंगे ये सर्टिफिकेट्स वेरीफाई होने में। क्यों? क्योंकि ये जो सर्टिफिकेट जब आप अपलोड करते हो तो ये मैन्युअली वेरीफाई किए जाते हैं, देखे जाते हैं कि इसमें जो डेट है क्या वो डेट हमारे क्राइटेरिया से मैच हो रही है या नहीं हो रही, क्या ये सर्टिफिकेट सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट पे बना है या नहीं बना है। ये मैन्युअली वेरीफाई होता है, वहां पर जो भी लोगों की टीम होगी वो उन्हें चेक करेगी एंड चेक करने के बाद जो है जिसका सर्टिफिकेट एक्सेप्ट हो जाएगा, ठीक है, अच्छी बात है, जिसका सर्टिफिकेट एक्सेप्ट नहीं होगा, रिजेक्ट होगा, उनको मेल आएगा एम्स की तरफ से। ठीक है, तो तीन से चार दिन आप मान के चल सकते हो, दो जुलाई के बाद इस काम को करने में लग जाएंगे। तो मतलब इसका जो वेरिफिकेशन का जो रिजल्ट है, एक तरीके से रिजल्ट बोल सकते हैं हम, तो वो लगभग आपका पांच छह जुलाई के आसपास कहीं ना कहीं आ जाएगा। एंड रिजल्ट आने के बाद वो जब रिजल्ट डिक्लेयर होगा उसके नेक्स्ट डे या फिर उसी सेम डे में आपका जो काउंसलिंग का शेड्यूल है आगे का, फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग या जो भी सेकंड राउंड की काउंसलिंग होगी उसका कंप्लीट शेड्यूल रिलीज हो जाएगा एंड तब से फिर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो मोस्ट प्रोबेबली हम ये मान सकते हैं कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है कहीं ना कहीं फाइव से लेकर टेन जुलाई के बीच में काउंसलिंग, फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो तब तक सिर्फ ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के कैटेगरी के कैंडिडेट्स को अपना सर्टिफिकेट अपलोड करना है, बाकी कैटेगरी के कैंडिडेट्स को रिलैक्स करना है। समझ आ गई बात? I hope this is clear और अब इसमें कोई भी डाउट नहीं होगा। तो इस तरीके से अभी आपका आगे प्रोसेस चलने वाला है। अब आगे जो भी चीजें चलती रहेंगी मैं टाइम टू टाइम अपडेट करता रहूंगा इसी तरीके से। तो बस अभी इतना ही समझो कि जो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट्स हैं उनको सेकेंड जुलाई तक अपना सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। अभी भी लिंक एक्टिव नहीं हुआ, मैंने कुछ ही देर पहले चेक किया था। तो अगर आप लॉग इन करके देखो, अगर आपको पता लगता है कि लिंक एक्टिव हो गया तो मुझे भी कमेंट सेक्शन में इन्फॉर्म कर देना, तब मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा कि आपको अपलोड कैसे करना है और साथ साथ अपना Individual Score कैसे चेक करना है। ठीक है, तो अभी बस इतना ही करना है, बाकी कुछ और आपको नहीं करना। तो अब इस वीडियो को जो है मैं यहीं पर एंड करता हूँ और अभी इसमें कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है जो मैं आपको अभी बताऊं। ठीक है, तो बाकी और भी जो चीजें होंगी वो मैं आपके साथ आगे डिस्कस करता रहूंगा, सो that की काउंसलिंग जब आप करो अपनी तो आपको जो है बेस्ट कॉलेज अपने लिए मिल पाए। ठीक है ना, तो अभी इस वीडियो को एंड करते हैं। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। और अगर किसी का कोई पर्सनल डाउट है तो मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। ठीक है, तो बस इतना ही। Okay, so thank you and have a nice day.